तो सबसे पहले एक बांस की डंडी को एक कटर से कुछ इस साइज में काट लेंगे, फिर इसी प्रकार बांस की अलग अलग साइज की डंडियां काट देंगे जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा है। उसके बाद बांस की डंडियों को छोटे छोटे लकड़ी के टुकड़े की मदद से आपस में कुछ इस तरह लगाकर जोड़ दिया जाता है जिससे कि वो एक स्टैंड बना जाए। उसके बाद एक ड्रिल मशीन से बांस के दो टुकड़ों पर कुछ इस तरह के होल किए जाते हैं और फिर दोनों टुकड़ों के अंदर लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े डालकर बांस के स्टैंड के नीचे लगाकर मजबूत किया जाता है। उसके बाद बांस के छोटे छोटे टुकड़ों को आधा आधा काटकर गोल गोल लगा देंगे जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा है उसके, जिससे कि वो एक पानी को ऊपर लाने का काम करेगा और फिर बांस के दो खड़े डंडों में लगा दिया जाता है और फिर एक कुछ इस तरह का चौकोर टुकड़ा लगाकर फेविक्विक से चिपका दिया जाता है। उसके बाद बांस की मदद से एक उकली और उसमें कुछ भी कूटने के लिए एक जुगाड से कुछ इस तरह का बांस से बना उपकरण बनाया जाता है। उसके बाद उसे चलाने के लिए बांस और कुल्फी की डंडी की मदद से कड़ी मेहनत से एक इंसान को बनाया जाता है जो कि बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है। हम उसे तैयार करते हैं, तब तक जो भी भगवान शिव को मानता है वो कमेंट में जय भोलेनाथ लिखेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो फिर उसके बाद इंसान के सभी पार्ट को फेविक्विक से चिपका दिया जाता है और फिर एक और कुल्फी और बांस से इंसान के पुतले को बना लेंगे। फिर उनको बारी बारी से अपनी अपनी जगह में लगा दिया जाता है और जो कोई एक इंसान तो उकली को अपने पैर से चलता है और फिर दूसरा इंसान अपने हाथों में एक कटर लेकर एक बांस के हिस्से को काटता हुआ दिखाया गया है और फिर उसमें एक पानी के लिए नाली को जोड़ देंगे जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा है। उसके बाद तैयार आपके सामने एक बांस की मदद से चिपका किसान और पानी की मदद से चलने वाला पहिया जो कि आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक किए बगैर मत जाना।